नमस्कार स्वागत है आपका डॉक्टर साहिब में और मैं हूँ आपके साथ सौमेराठी डॉक्टर साहिब के एपिसोड में आज हमारे साथ मौझूद है डॉक्टर सारिकार और जो कि बिहार के सबसे जाने माने इस त्री डोग विशेशग्यों में से एक है सबसे पहले माम नमशकार बहुत-बहुत स्वागत है आपका माम आजकल बहुत ज़ादा वजाइना के लिए Fairness Products लेट कैंश इस्तमाल कर रही है सिफ Fairness Products नहीं बलकि हाईजीन के लिए भी तरह तरीके की चीज़े इस्तमाल करती है कुछ क्लीनिंग पाउडर्स कोई और तरीके की चीज़े तो ये कितना सही है मैं पर्सनली इन सब चीज़ों को बिलकुल भी नहीं अड़ोकेट करती हूँ ये मैं बहुत ज़ादा चाहती हूँ कि इसका प्रचार हो कि योर वजाईना, के पास अपने खुद बहुत सारे बैक्टीरिया है जो आप, वो आपके सोल्जर्स हैं वो आपके वजाईना को उसका वजाईनी फ्लॉरा कहते हैं वो आपके वजाईना को प्रोटेक्ट कर रहे हैं तो आप अगर आपको infection नहीं है और infection नहीं हो के लिए आप ऐसे ऐसे products use कर रहे हैं जो आपके भगवान के दियेवे soldiers को खतम कर रहा है तो आप अपने वजाइनों को all susceptible to infection बना रहे हो So I am not at all in favor of using any of these vaginal products to prevent infection In fact I have seen की बहुत सारी लड़किया डेटॉल तक इस्तमाल करते हैं जो कितना लीथल है जो you must understand की थोड़ा बहुत इसको infection नहीं कहेंगे उसको bacteria जो आपका natural bacteria जो natural vaginal flora है उसको नहीं destroy करना है बिलकुल भी नहीं हाइजीन अगर maintain करना है आप सुसू करने जाते हो तो उस समे भी पानी से धो Not only कि जिसे पॉटी करेंगे तो हम धोएंगे बती-पती साथ रहते हैं Immediately wash yourself और this is the best way to maintain your normal hygiene उसके लिए अगर आपको prevention चाहिए Normal water and soap is more than enough Even just water all the day and once in a day soap Is all that you need to maintain a good hygiene for the vagina अपने panties को regularly change करना And that is enough unless आपको infection हो गया है यदि आपको infection हो गया है Smell आ रहा है, नोचनी हो रहा है किसी प्रकार का तकलीफ है तो आपको सिर्फ अपने आपको नहीं आपको अपने partner का भी इलाज करना है जो अधिकांच महिलाएं मिस कर जाती है वो सिर्फ अपना इलाज करती है और अपने पती के लिए अपने partner के लिए दवाया नहीं लेके जाती और अगर लेके जाती भी है तो वो partner खाने किला तयार नहीं है वो बोलता है कि मिरेको तो कोई problem नहीं है हम क्यों खाएंगे and then that patient अभी ठीक हो जाएगी दवाईयों पर फिर 15-20 दन में एक मैना पर वापस आएगी बोलेगी madam मेरे को infection वापस आगया वो infection वापस उसके partner से ही आया है यह बात समझाना मुश्किल होता है बहुत बार partner को वो बोलता कि हमको तो कोई problem नहीं है उसको तो problem होगा भी नहीं because जितना भी bacteria उसके शरीर में है वो किसी भी bacteria को symptoms create करने के लिए एक मातरा में होना जरूरी है मान लिजए हमको 1000 bacteria चाहिए तब आपको symptoms आएगे जैसे नोचनी हुआ discharge हुआ अगर आपके पास एक या दो bacteria है bacteria है पर सिर्फ एक दो दस पंदरा बीस bacteria है तो वो bacteria रहने के बावजूद भी वो आपको कोई symptom नहीं देगा जिस तरह से जिस वक्त कोविड आपको आता है उसी समय से आपको बुखार नहीं होता है जब तक वो कोविड के bacteria वाइरस multiply नहीं करेंगे तो कोविड के symptoms नहीं आते हैं उसी तरह से symptoms आने के लिए वो bacteria को multiply करना है जो आदमी के शरीर में नहीं multiply हो पाते हैं क्यूंकि जब वो लोग रोज नहाते हैं तो वो bacteria 1000 से 10 हो जाते हैं फिर अगले दिन तक 1000 पहुँचने से पहले फिर नहाता है फिर वो 10 हो गए तो वो हमेशा 10 के मातरा में रहने के कारण पती को दिक्कत नहीं देते हैं पर उस 10 में से एक भी अगर वाइफ के वजाईना के अंदर घोज गया वो कितना भी नहा लेगी वो वजाईना एक गुफा है उसके अंदर वो एक अनेक बन जाएंगे और वो अनेक फिर उस औरत को तकलीफ देंगे और वो एंटिबाटिक्स के दौर के चक्कर में फस जाएगी माम जैसा भी आपने बताया कि इंफेक्शन को रोकने के लिए महिलाय प्रड़क्स का इस्तमाल करती है लेकिन आजकल फैर्निस, क्रीम्स और बेटर स्मेल इन सब चीजों के लिए भी प्राइवेट पार्ट्स के लिए लोग प्रड़क्स इस्तमाल करते है हम किसी भी हाश केमिकल को वजाइनल एरिया में प्राइवेट पार्स में इस्तमाल करने के बहुत सक्त विरोधी है इन फाक्ट यह जो वीट I think majority of the girls are using wheat वहां का hair naturally remove करना चाहिए प्रकाज वो एक hygienic process है आपके पास options क्या है आपके पास options है shaving आपके पास option है wheat इस्तमाल करना, hair removing creams इस्तमाल करना और third option है waxing जो बिलकुल इंडिया में especially बिहार में उतना प्रचलित नहीं है very sad of it क्यूंकि shaving से आपके hair और hard होते चले जाएंगे और thick होते चले चले जाएंगे और समस्या और संगीन होती चले जाएगी wheat इस्तमाल करने से it is very good अगर आप color conscious नहीं है आप इस्तमाल कीजे wheat परंतु अगर आप color conscious है अधिकांज माइलाओं का वो जगर dark wheat इस्तमाल करने से होता है तो instead of using wheat mothers of women should advocate जब बच्चों का pubic hair बहुत delicate होता है उसी समय से अगर pubic hair का waxing हो जिसको हम लोग बिकिनी waxing कहते हैं जो somehow is not yet very much बदा प्रचलित नहीं है पर यह होगा I'm sure 10 years down the line वो जरूर होगा अधिकांज जो मैं आज बोलती हूँ वो लोगों को 10 साल के बाद समझ में आता है मैं 10 साल तक शांत तब तक बैठती हूँ यही best तरीका है to remove pubic hair and कुछ सालों में अगर आप early age में start कीजेगा तो within 10 years आपको शायद उसको इस्तेमाल करने की जरूरत भी नी पड़ेगी और hair growth इतना कम हो जाएगा जट आपको किसी चीज़ की जरूरत नी पड़ेगी उमीद करती हूँ कि डॉक्टर साहबा ने जो सारी बाते बताई है अपने उन्हें ठीक तरीके से सुना और समझा होगा इसी के साथ जल्द मुलाकात होगी अगले अपिसोड में तब तक के लिए अगर वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चानल को सब्सक्राइब करें कमेंट सेक्शन या मेल बॉक्स के माधिम से आप बता सकते हैं कि डॉक्टर साहब से आपके और क्या सवाल है धन्यवाद